बदलती लाइफ इस्टाल में जहां पहले ये माना जाता था कि लड़की लड़कियों से मतलब निकालने के लिए उन्हें धोका देकर चले जाते हैं लेकिन आजकल कई ऐसे भी केस सामने आ रहे हैं जिसमें लड़की द्वारा लड़के को अपने जाल में फसा कर धोका दिया गया है वहीं दूसरी और पती पत्नी में भी अक्सर गलत फैमिया होती रहती हैं जिसके चलते कई बार पारिवारी कलह भी उत्पन होता है आज कर लोग अपनी सुप्स विधा को छोड़कर अन्य किसी प्रेमी प्रेमिका के जहां से में आ जाते हैं सिर्फ पती हिने कई बा गुलसार कुछ ऐसे कारण हैं जिने देखने के बाद ऐसे और तो की पहचान की जा सकती है अज में आप लोगों को कुछ ऐसे पॉइंट बताऊंगी जिनको जानने के बाद आप पता कर सकते हैं कि आपकी विडूँदो के बाद है या नहीं वो आपको दोखा दे रही है य nine six number one पति की आने जाने का वक्त नोटीस करना अगर आपके पतनी बार-बार आपसे आपके ओफीस का टाम या फिर मीटिंग के बारे में पोछती है बार-बार आपकी दिन भर का प्रोग्राम के बारे में जाननी की कुछिश करती है जिससे उन्हें अपने नाजायस पार्टनर के साथ मिलने का टाइम फिक्स कर सके तो ये दोखा देने वाली पत्नियों का विसेस लच्छड है तो सावधान रहें पता कर लीजिए वो अगर आपका टाइम पूछ रही है तो आपकी फिकर कर रही है या फिर अपने पार्टनर से मिलने का टाइम निकालना चाहती है पॉइंट नमबर टू रिष्टे में इमोशनल सपोर्ट ना रहना यदि आपकी पत्नी आपके साथ प्यार के दो पल नहीं बिता रही है आपको भाव नहीं दे रही पति-पत्नी के रिष्टे में होने वाली वो छोटी-छोटी नोग जो आपके रिष्टे में बिल्कुल नहीं हो रही है तो हो सकता है आपकी पत्नी आपको धोका दे रही हो क्योंकि जहां पर दो लोग रहेंगे तो वहां थोड़ी बहुत किर्फिट होगी जरूर प्यार है तो लड़ाई भी है लड़ाई है तो प्यार भी है ठीक है बट हस से जादा ना हो पॉइंट नमबर थ्री बदन की खुस्बू कोई और दोका दे रही है या नहीं दे रही है इस बात का अंदाजा उसके बदन की खुस्बू से लगाया जा सकता है अगर घर से बाहर जाते वक्त किसी औरत के बदन से कोई और खुजबू और घर के अंदर आते वक्त कोई और खुजबू है तो हो सकता है कि वो आपको दोका दे रहे हैं ऐसी ओरते अक्सर घर से बाहर शॉपिंग का बहाना करकर निकलती हैं और अपने नाजायस पार्टनर के साथ घूमती फिरती हैं नमबर फोर हॉट कपड़े पहनना या फिर पहले से वो पहनती है उसका कलेक्शन बढ़ा देना आपकी पतनी आपको दोखा दे रही है या नहीं यह इस बात से भी पता लगता है कि आपकी बीवी आकर्शक कपड़े यानि की होट कपड़े खरीदने लगती या फिर वो पहले से पहन रही है तो और भी जादा उसका कलेक्शन बढ़ा देती है गाउन पहनती है शॉर्ट्स रहती है तो समझ जाए डियर उन होट कपडों का लाफ कोई और उठा रहा है यानि कि आपकी बीबी आपको धोका दे रही है नमबर फाइब हर रोज नए नए दोस्त बनाना अगर आपकी पत्नी आप में कोई भी दिल्चस्पी नहीं रखती है और बाहर नए नए दोस्त बन रहे हैं तो समझ जाए वह आपको दोखा दे रही है आप में इंटरेस्ट नहीं रहा वो किसी और में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर दी है पॉइंट नमबर सिक्स एंड वैरी इंपोर्टन पत्नी द्वारा फोन का पासवर्ड ना बताना अगर आपकी पत्नी आपको फो टाला हो रहा है फोन से और आपकी पत्नी आपको दोखा दे रही है